नमस्कार साथियों, दोस्तों जो हमारा गढ़वाली समाज रहा है वो पहले से बहुत ही समृद्ध रहा है, काफ़ी फलता फूलता भी रहा है। और जो जैसे हर किसी समाज की एक विशेषता होती है कि वहाँ का खान पान या फिर वहाँ का कोई स्पेशल खान पान होता है, तो वैसे ही हमारा भी गढ़वाली में एक स्पेशल खान पान में एक मिठाई बनाई जाती है जो गढ़वाल में बहुत ही फेमस है। इसको हमारे यहाँ लोकल में अरसा रोटना कहा जाता है। भले बनाई तो ये बहुत ही जगह जाती है, बहुत जगह जगह बनाई जाती है, जैसे शायद नेपाल में बनाई जाती है, असम वगैरह के इलाकों में बनाई जाती है। तो ये बनाई जाती है, काफ़ी अच्छा आइटम है, लोग इसको खाना बहुत पसंद करते हैं। और जैसी इसकी विशेषता, कोई भी फूड आइटम होता है उसकी विशेषता होती है खाने में स्वादिष्ट होता है। हमारा आइटम बहुत स्वादिष्ट है और उसका जो लाइफ लाइफ टाइम होता है या टाइम पीरियड होता है वो काफ़ी चलना चाहिए। तो जो हमारी ये मिठाई है ये बहुत दिनों तक चलती है। इसकी ये विशेषता है कि इसको लगभग लगभग एक महीने तक हम स्टोर करके खा सकते हैं और लोग इसको बहुत पसंद करते हैं। ये खासकर तब बनाई जाती है जब जैसे कोई शुभ कार्य हो, जैसे शादी, उसमें मिठाई के इसके रूप में यूज़ करते हैं। और दूसरा है कि इस मिठाई को तब बनाते हैं जैसे हमारे यहाँ जो हमारी घर की जो बेटी होती हैं जब शादी के बाद दूसरे घर में चली जाती हैं और वो दोबारा से जब अपने घर में आती हैं कुछ दिनों के लिए मिलने के लिए, जब वो वापस जाने के लिए होती हैं तो उनको मिठाई के तौर पे हम अर्शे रोटने देते हैं। इस प्रकार से बनाई जाती है ये मिठाई और बहुत प्यार से खाते हैं लोग इसको।
मिठाई मेकिंग का फर्स्ट प्रोसेस कुछ इस प्रकार से है कि जो ये चावल है ये कम से कम चौबीस घंटे तक भिगो भिगोए जाते हैं। ये अभी भीगे हैं, चौबीस घंटे से भीगे हैं और अब इनको यहाँ ओखली में डालेंगे और इनको अब कूटा जाएगा और जब ये बारीक पाउडर हो जाएगा इससे बनती है हमारी मिठाई। तो कूटने के लिए हम किसी मशीन का यूज़ नहीं करेंगे, इसको कूटा जाएगा। ये है लकड़ी का स्पेशल लकड़ी होती है, कुछ कुछ ही भी पेड़ों की लकड़ी। इसका आगे देखो हम लोहे का लगाया रहता है, इससे कूटेंगे। मशीनों का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया जाता है और इससे हाथों से कूटेंगे और फिर हमारा ये पाउडर बन जाएगा जिससे हम आगे मिठाई बनाने वाले हैं।
हेलो गाइस, पारस को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना और जरूर गढ़वाली आरसा खाने को आ जाना।
Thank you.
अगर हम बात करें इसकी मेकिंग की कि ये कैसे बनाया जाता है, तो जो अरसे होते हैं सबसे पहले तो चावलों को एक रात पहले भिगोने के लिए रखा जाता है। सुबह जब भीग जाते हैं चावल तो उनसे वो पानी को अलग कर देते हैं। पानी अलग करने के बाद इसको ओखली में कूटा जाता है। ओखली हमारे यहाँ गढ़वाली में उरखला यूज़ करते हैं, जो पत्थर की ओखली होती है, इसके डंडों की मदद से कूटते हैं और इसका बिल्कुल आटा बना देते हैं। फिर आटा बन गया। आटा बनाने के बाद इसमें गुड़ की चाशनी मिलाते हैं। ये एक स्पेशल टेक्निक होती है, काफ़ी कुछ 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 लोगों को ही आती है, सब लोग नहीं बना पाते हैं, तो ये मेल मिलाप से मिलजुल के बनाते हैं। तो ये है। और फिर इसको जब ये ठीक ठीक हो जाता है, इससे तेल में डालते हैं और ये ऐसे बनता है। दो तीन दिन तक तो ये पकता ही रहता है। लगाओ कि कहते हैं दो तीन दिन तक तो ये पकता ही है। जो हम ये चाशनी बना रहे हैं दो तीन दिन तक पक रही है, तो ये चलेगा कितने टाइम तक, तो ये एटलीस्ट एक महीने तक चल जाता है।
दोस्तों यहाँ पे हमने अब ये इसको कहते हैं हमारे यहाँ बारी, इस बारी को रखते हैं, उसमें थोड़ा सा पानी रखा है और अब उसमें डालेंगे गुड़। ये गुड़ है और ये उसमें डाल देना है। हमारा गुड़ पड़ गया है और अब ये पानी में उबलता रहेगा, पक जाएगा। फिर हम आगे की टेक्निक तैयार करते हैं। दोस्तों अब ये हमारा गुड़ भी पकने को तैयार हो चुका है। ये अच्छे से पक रहा है और इसको पकाना है जब तक इस पे तार न बन जाए, और फिर हम आगे प्रोसेस करेंगे अभी इसकी मिठाई बनाने की। जब अब ये हमारा ये चास जो पक गया है वो हमने इसमें जो चावल कूट रखे हैं वो उसमें मिला दिया है और उसको ऐसे बनाना है जैसे पहले के लोग प्रसाद बनाते थे, ऐसे चलाना है। और अभी बात यह है कि मुझे ये काम करना है, काफ़ी टफ काम होता है, तो मैं वहाँ जाऊँगा और अब वीडियो को टाइम लैप्स मोड पे लगाते हैं।
अब हो जाएगा। बारी है, हमें ये सारे उबलते हुए तेल में डाल देना है, इनको सेप देना है। जो प्रोसेस होती है मेकिंग की, यहाँ से निकाला और ये तेल में डाल दिया और ऐसे में हमारे तैयार हो जाएंगे अरसे। इनको हम गढ़वाली में कहते हैं अरसे। तो ये देखो, ये अभी हमारी मिठाई बन रही है और अभी हम एंडिंग पे हैं, यानी कि हमारी पूरी मिठाई बन गई है। ये हमारा लास्ट चल रहा है बनाने में। और ये देखो, ये हमने इतने बना दिए हैं, पूरा भर गया है हमारी टोकरी। और ये जिंगाल की टोकरी में रखना शुभ मानते हैं, बहुत ही सही होता है। और ये पकते रहते हैं, मतलब चौबीस से अड़तालीस घंटे तक जो इसी की भाप होती है, इसी की गर्मी होती है, इसमें पकता रहता है। और ये कुछ ऐसे दिखते हैं हमारी पहाड़ी मिठाई, जिसको हम प्यार से अरसे कहते हैं।
अब आती है बारी रोटने की। रोटने बनते हैं आटे से। आटे में फिर यही गुड़ का चास से इसको गूंथा जाता है और इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसे जैसे सौंफ, तिल, जो चीज़ें गर्म होती हैं उनको मिलाते हैं, क्योंकि ज़्यादातर इसको ठंड ठंड में बनाते हैं, ठंडी के मौसम में खाने के लिए। और इसको फिर मिला के गूँथ के जैसे रोटी के लिए लोइया बनाते हैं वैसे बना के एक छापा होता है, तो उसमें दबा के एक शेप बन जाता है, उस पर डिजाइन सा आ जाता है। इतनी इतनी रोटियां बना के उसको जो रोट कहते हैं उसको ऑयल में डालते हैं, इसको पकाते हैं, निकालते हैं और इसको फिर रख देते हैं स्टोर करके, और फिर इसको बड़े चाव से बड़े प्यार से खाया जाता है।
तो अब बना रहे हम अभी रोटने, उसमें अभी मैं लगा हूँ इसमें आटे में नारियल को कद्दूकस करने में, उसमें सौंफ पड़ती है और बहुत सारा चीज़ पड़ता है। अभी इसको डालते हैं। क्या अब हमारा सौंफ और गुड़ का पानी और अब इसमें डाला गरम गरम तेल, ताकि हमारे जो रोटने बने वो बने करारे। ये पड़ रहा है गरम तेल। तो ये बन रहे हैं। अब इस आटे की जो हमने डो तैयार किया है इसकी लोइयाँ, और इसको इस छापे में रख देंगे, ऐसे रखना है। और ये ऐसे जब हम इसको ऐसे प्रेस करते हैं तो एक हमारा अच्छा सा डिज़ाइन बन जाता है। इस साइड भी बना हुआ आता है और इस साइड भी। और इसको यहाँ से निकाल के सीधे उबलते हुए तेल में डाल देना है और हमारे इस प्रकार रोटने तैयार होने लग जाते हैं। करारे बिस्किट हमारे पहाड़ों के। ये देखो ये हमारे बने हैं, ये अभी बन रहे हैं और ऐसे ये हमारे बन के तैयार हो जाते हैं। देखो क्या प्यारा डिजाइन सा आ रखा है। इनको कहते हैं रोट, रोटने बहुत सारे नामों से जाना जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, इसका टेस्ट अलग ही है, नेक्स्ट लेवल का है। और ये भी हमारी पहाड़ी मिठाई के उसमें आता है। ये भी हमारी पहाड़ी मिठाई है। इसको भी हम बड़े प्यार से देते हैं, जिनको भी देते हैं कि वो एक महीने तक इसको चला सके। कि जिनको देंगे हम ये एक महीने तक इनको खा सकते हैं, एक महीने तक ये चल सकते हैं, एक दो महीने से पहले ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है। इस प्रकार से हमारी मिठाई बन के तैयार हो गई है। ये भी है रोटने, ये है अरसे अरसे अरसे। हमने इतना सारा कुछ बना दिया है और ये सब है हमारी आराध्या की खुशी में। हम अपनी दीदी के जब वो ससुराल जा रही है तो उसकी खुशी में बना रहे हैं कि उसके लिए होंगे। तो ये इस प्रकार बन चुके हैं हमारी मिठाई।
तो दोस्तों इस प्रकार से बनाई जाती है हमारी गढ़वाल की फेमस मिठाई, जिसको हम अरसा रोटना कहते हैं, और बहुत ही चाव से खाई जाती है, इंजॉय की जाती है। तो अगर आपने भी खाई होगी तो I hope, मुझे भी लगता है ज़रूर आपको याद तो आ ही गई होगी इसकी अरसे रोटने की। काश आप नज़दीक हो पाते, हम आपको भी भेज पाते या फिर आपको भी खिला पाते। फ़िलहाल एक काम करते हैं, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आपको अगर वीडियो पसंद आई है तो आप लोगों को भेज दो कि कैसे हमारे अर्शे रोटने तैयार होते हैं, और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर दो। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।